हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको सलवार की कटिंग सिखाने वाले हैं। गाइस, सलवार की कटिंग कई तरीके से होती है, कम कपड़े में, ज़्यादा कपड़े में और ज़्यादा कपड़े में और पटियाला टाइप में। तो हम आपको जो सिखाएंगे वो सिखाएंगे सवा दो मीटर कपड़े में कैसे आप एक बहुत ही अच्छी और भारी सलवार बना सकते हैं। लुक आएगा पटियाला का, पहनने के बाद में लुक पटियाला का आएगा। और काटने का तरीका इतना आसान होगा कि आप सिर्फ एक ही बार सलवार की कटिंग की वीडियो देखेंगे और अपने लिए किसी भी प्रकार की, चाहे भारी पटियाला सलवार की कटिंग करना चाहते हो तो आप हमारी इस वीडियो को देखने के बाद में बहुत ही आसान तरीके से कटिंग कर लेंगे और बनाकर पहनेंगे। तो लोग आपसे पूछेंगे कि ये पटियाला सलवार आपने कैसे बनाई और कहाँ पर देखकर बनाई, तो आपको यही बताना है हमने Rup Fashion point पर देखी थी। तो जल्दी से जाइए यूट्यूब पर सर्च कीजिए Rup Fashion point और अपने लिए एक अच्छी सी सलवार बना लीजिए। तो चलिए अब हम अपना वीडियो शुरू करते हैं, ज़्यादा वक्त आपका नहीं लेंगे। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर सवा दो मीटर कपड़ा लिया है और इस सवा दो मीटर कपड़े को हम कैसे बिछाएंगे, पहले आप बिछाने का जो तरीका है वो देख लीजिए। अगर आप वो ठीक से समझ लेंगे तो उम्मीद है कि आप किसी भी प्रकार की कटिंग आसानी से कर सकते हैं। फ्रेंड्स, पहले तो हम कपड़े को पूरा खोल लेंगे। ये देखिएगा, ये पूरा सवा दो मीटर कपड़ा है। और एक चीज़ और समझ लीजिए, आपकी सलवार की चाहे लंबाई कितनी भी हो, कम हो ज़्यादा हो, आप बिल्कुल भी ना घबराएं, आप वीडियो को ध्यान से देखें, आप अपने लिए बहुत ही अच्छे तरीके से कटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने कपड़े को इस प्रकार से खोल लिया है। देखिए, खोलने का तरीका देखिए इस तरीके से है। किनारे वाली साइड है दोनों मेरी तरफ है और जो बंद वाला साइड है वो इधर है और जो खुला वाला साइड है वो इधर है। और कपड़े की जो लंबाई है वो ऐसी ऐसी है। अब आपने क्या करना है, पहले तो किनारे को बिल्कुल आपस में एक दूसरे से मिलाना है और मिलाने के बाद में ऐसे करके ऐसे पलटना है। चारों किनारे मिलाकर, यानी कि दो किनारे इस साइड के और दो किनारे नीचे के, दोनों को आपने यहाँ पर सही से मिला मिला लेना है और मिलाकर इस तरीके से आपने लंबा लंबा बिछा देना है फिनिशिंग के साथ प्रेस लगाकर। तो गाइस देखिए, फिनिशिंग के साथ हमने अपने पूरे कपड़े को अच्छी तरीके से कंप्लीटली बिछा लिया है। अब सबसे पहले आपने एक निशान लगाना है नीचे की तरफ, इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ करनी है, ये आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए। ये हो गई गाइस हमारी मोहरी सलवार की। मोहरी जब हम बनाते हैं तो उसमें आधा इंच का मार्जिन जाता है, तो उसके लिए छोड़ा जाता है ये मार्जिन। अब लगा लीजिए सलवार में, देखिए गाइस दो पार्ट होते हैं, चार कली होती हैं। हम इसकी इस सलवार के अंदर चारों पा, दोनों पार्ट जुड़े हुए छोड़ेंगे और आपको ऐसा लगेगा जैसे सलवार बनने के बाद में इसके अंदर पार्ट अलग से पड़े हुए हैं, मतलब कि इनमें सिर्फ एक धारी भरी जाएगी सिलाई की। तो यहाँ पर हम पार्ट का निशान लगाएंगे सिक्स इंच पर, ये लग गया। मोरी हमारी यहाँ पर जो कम्प्लीटली रहेगी वो रहेगी बारह इंच सलवार की। अब इसके बाद यहाँ से हमने आधा इंच तो ये निशान लगाया है और फिर उसके बाद छः इंच तैयार बेल्ट रहेगा। तो इस आधा इंच वाले निशान से छः इंच ऊपर की तरफ निकालते हुए, ये देखिए ऊपर की तरफ हमने इंची टेप को छः इंच निकाल दिया। अब सलवार की जो हमारी लंबाई है वो है थर्टी फाइव इंच, यानी कि पैंतीस इंच।
अब एक चीज़ और समझ लीजिएगा, इस समझने वाली बात है, पॉइंट की बात है, ध्यान से सुनिएगा। आपकी सलवार की लंबाई चाहे कितनी भी हो, आपने पहले आधा इंच पर निशान लगाना है, फिर बेल्ट के लिए छः इंच ऊपर की तरफ इंची टेप को निकाल देना है, फिर आपकी सलवार की जो भी आपकी लेंथ है, चालीस हो, पैंतालीस हो, बयालीस हो, इकतालीस हो, अट्ठाईस हो, सैंतीस हो, उसी पे निशान लगा लेना है। तो हमारी जो सलवार की लेंथ है वो यहाँ पर थर्टी फाइव इंच है, हमने पूरा थर्टी फाइव इंच लगाया निशान। फिर उसके बाद इसमें आधा इंच फालतू जब आप बेल्ट चढ़ाएंगे तो उसमें चला जाएगा। तो टोटल जो लेंथ हमने यहाँ पर काटी, आधा इंच इधर बढ़ती और आधा इंच बढ़ती इधर, तो टोटल हो गया एक इंच फालतू, छः इंच का बेल्ट। आपकी सलवार की जो लंबाई है वो बिल्कुल फिक्स रहेगी, ना ही बढ़ेगी और ना ही घटेगी। तो उम्मीद करते हैं आपको ये पॉइंट अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। इसके बाद ये जो हमने निशान लगाया है इसको सीधा ड्रॉ करेंगे। फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ से हम इसको सीधा काट भी देंगे। अब जैसे हमने यहाँ पर छः इंच का निशान लगाया है, वही छः इंच का निशान यहाँ पर भी हम लगा देते हैं और दोनों तरफ इस तरीके से कट लगा देंगे। ये लगा दिया। अब इस कपड़े को हम थोड़ा सा अपनी तरफ खींच लेंगे, इसके पार्ट हम नीचे की तरफ गिरा देंगे। अब बचा सिर्फ कपड़ा कपड़ा। यहाँ पर हमारा जो पार्ट का निशान है वो आपको दिख रहा होगा और यहाँ पर भी। अब जो ये कपड़ा बचा है इसको ले लेते हैं। इस कपड़े को पहले खोल लेते हैं सही से। ये अब लंबाई में ऐसा ऐसा हो गया है। तो लंबाई में इस तरह से हम ऐसे करके फोल्ड करेंगे। एक बार फोल्ड हो गया और ये दोबारा फोल्ड हो गया। इसको ऐसे करके यहाँ पर बिछाएंगे। फ्रेंड्स, इसमें हमने बेल्ट भी निकालना है, इसी हिसाब से आपने इसकी कटिंग करनी है। ये जो आपका कपड़ा है इसके ऊपर आपने अपने फालतू वाले जो ये कपड़ा है इसको आधा इंच चढ़ा कर रखना है। ये हो गया। यहाँ से आपने इसको सीधा कटिंग भी कर देना है। ये हो गई। अब इसके बाद यहाँ पर आपने एक ढाई इंच का निशान ऐसे लगाना है। जो आपने ये कली का निशान लगाया कट का, इससे ढाई इंच का निशान ऐसे लगाना है। अब आपने क्या किया था, यहाँ पर छः इंच इस तरह से निकाला था बेल्ट के लिए ऊपर की तरफ। अब आपने जो आधा इंच यहाँ पर जो मार्जिन छोड़ा है वही आधा इंच इधर भी छोड़ा हुआ है लंबाई में, यहाँ पर छोड़ा है ना। तो क्या करना है, आपने वही यहाँ पर छः इंच ऊपर की तरफ बेल्ट के लिए निकाल देना है और आपने अपना आसन का निशान लगाना है। तो हमारा जो सलवार का आसन होता है वो गाइस होता है छः इंच। अगर आप किसी बच्चे की सलवार काट रहे हैं तो तेरह इंच कर लें। अगर आप ज़्यादा लंबी सलवार काट रहे हैं, मतलब ये मान लीजिए किसी लंबी लेडीज़ की सलवार काट रहे हैं तो उसका आप पंद्रह इंच या फिर सोलह इंच भी आसन कटिंग कर सकते हैं। लेकिन जो नॉर्मल आसन रहता है सबके लिए वो रहता है चौदह इंच। तो यहाँ पर चौदह इंच पर ये निशान लगा दिया। अब इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से जो ये निशान लगाया हुआ है, इस निशान से इस निशान तक आपने इस तरीके से ऐसे निशान लगा लेने हैं और फिर एक स्केल की मदद से आपने इन निशानों को सीधा ड्रॉ कर देना है। इसके बाद आप सेम निशान पर इसकी कटिंग कर दें। इस सलवार के अंदर हम आपको रुमाली भी काटना बताएंगे कि रुमाली किस तरह से काटी जाती है। ये बचा है जो कपड़ा, ये बचा है आपका बेल्ट के लिए और नीचे मोहरी में बचा, मोहरी में कपड़ा लगाने के लिए वो भी बचा है। अब यहाँ से आप देखिए इसमें क्या है कि जोड़ लगे हुए हैं, तो इन जोड़ों को आपने इस तरह से अलग अलग कर देना है।
यहाँ से एक जोड़ यहाँ पर आएगा, इसको भी आपने इसी तरह से अलग कर देना है। अब हम आपको पूरी सलवार बिछा कर दिखा देते हैं ये हमने किस तरह से कटिंग की है, जो कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक तो आपके कली वाले जो सॉरी पार्ट वाली सिलाई लग जाएगी, इधर की तरफ कली हो गई और ये आगे वाली कली हो गई, ये यहाँ पर कली आएंगी। अब ये जो कपड़ा बचा है इसमें से हम आपको बेल्ट सेट करना और रुमाली कटिंग करना ये दिखाएंगे। तो यहाँ पर हमारी नॉर्मली सलवार की कटिंग तो हो चुकी है सवा दो मीटर कपड़े में। तो पहले हम आपको बेल्ट सेट करना बता देते हैं। बेल्ट आप ज़्यादातर गाइस सीधे कपड़े में निकाला करें, अगर सीधे में नहीं निकलता है तो आड़े में भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बेल्ट की जो लंबाई तैयार रहेगी वो रहेगी इक्कीस इंच। तो यहाँ पर हम इक्कीस इंच पर निशान लगाएंगे, ये देखिएगा यहाँ से इक्कीस इंच, और ये इतना फालतू क्योंकि जब इसकी जुड़ाई करेंगे तो उसमें चला जाएगा। अब मान लीजिए हमारे बेल्ट की चौड़ाई रहेगी छः इंच तैयार, तो आधा इंच का मार्जिन बेल्ट चढ़ाने में भी चला जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर ये छः इंच पर निशान हो गया। अब आप जब इसका नेफा फोल्ड करेंगे तो उसमें जाएगा आपका दो इंच, और नेफा के अंदर एक और फोल्ड होती है उसमें भी आधा इंच जाएगा, तो टोटल आपका हो गया ढाई इंच। यहाँ पर आपने इस तरीके से ढाई इंच का निशान लगा देना है, इसको सीधा निशान लगा के कटिंग कर देना है। फ्रेंड्स ये हो गया आपका कंप्लीटली बेल्ट इक्कीस इंच का। आप चाहें आपकी सलवार का बेल्ट कितना ही बड़ा हो, उसके लिए आप क्या करेंगे, ऐसा ऐसा निकाल लें दो पार्टों में। देखिए यहाँ पर कितना भी बड़ा बेल्ट आसानी से निकल सकता है। ये तो हो गई बेल्ट वाली बात। अब निकालते हैं यहाँ से रुमाली। ये फ्रेंड्स ये दो कपड़े इस तरीके से सही से पकड़ें और इस तरीके से फोल्ड कर दें और ऐसे करके आपने यहाँ से ऐसे कटिंग कर देनी है। ये देखिएगा रुमाली कितने अच्छे तरीके से आपकी कटिंग हो गई है। तो उम्मीद करते हैं गाइस आपको सवा दो मीटर कपड़े में पटियाला सलवार की कटिंग पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। मिलते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching, tata bye bye.